अगर आप विभागीय परीक्षा के एस्पिरेंट हैं और अगर आप GDS to MTS, GDS to postman या फिर पोस्टल असिस्टेंट जैसे विभागीय परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो डायरेक्टरेट ने विभागीय परीक्षा से संबंधित एक क्लेरिफिकेशन जारी किया है। अगर आप विभागीय परीक्षा में मिला हुआ प्रमोशन नहीं लेते हैं तो आपको अगला प्रमोशन कब दिया जाएगा? व्हाट्सएप पर मुझे लगातार इससे संबंधित क्वेरी आते हैं कि सर हमने 2022 में एमटीएस का एग्जाम दिया था और हमारा मेरिट लिस्ट में नाम आ गया, लेकिन हमने एमटीएस का प्रमोशन डिक्लाइन कर दिया है, प्रमोशन Refuse कर दिया है, तो क्या हमें अगली विभागीय परीक्षा में प्रमोशन के लिए मौका दिया जाएगा या फिर नहीं? Government of India, ministry of communication, department of post ने एक क्लेरिफिकेशन सभी हेड ऑफ सर्किल के लिए जारी कर दिया है। इस क्लेरिफिकेशन के बारे में इस वीडियो में हर एक पॉइंट क्लियर करूंगा। अगर आप इस क्लेरिफिकेशन को समझना चाहते हैं तो इस वीडियो को एक सेकंड के लिए भी स्किप नहीं करिएगा। Hello friends, welcome to GP online classes YouTube channel. आप सभी का एक बार पुनः एक और नए वीडियो में स्वागत है। इस वीडियो में मैं आपको डायरेक्टरेट से निकला हुआ एक क्लेरिफिकेशन क्लियर करने वाला हूं। सर्किल के पास लगातार बहुत सारे क्वेरी आ रहे थे और सर्किल ने डायरेक्टरेट से रिक्वेस्ट किया कि इस प्रकार के प्रमोशन को हमें क्या करना चाहिए। अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं और एलडीसी एग्जाम से संबंधित सबसे तेज अपडेट चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। देखिए, सबसे पहले हम दो पॉइंट के बारे में बात करेंगे। एग्जाम्पल के माध्यम से मैं आपको समझाना चाहता हूं कि अगर आपने 2022 के एलडीसी एग्जाम में एमटीएस का एग्जाम क्रैक किया है, ध्यान से समझिएगा, अगर आपने 2022 के एलडीसी एग्जाम में एमटीएस का एग्जाम क्रैक किया है, एमटीएस का प्रमोशन जो है वो Refuse कर दिया किसी भी कारण की वजह से, तो ध्यान दीजिएगा आपको अगला प्रमोशन कब दिया जाएगा। तो दो पॉइंट्स, दो सवाल उठे हैं सर्किल के पास कि whether an official who had refuse offer a promotion will be eligible for appearing in LDC for the next year vacancy. And दूसरा सवाल क्या बोला उन्होंने, if allowed such official qualify in the LDC at what point of time official will be issue offer a promotion. पहला क्वेश्चन ये था कि क्या इस कैंडिडेट को, जिस कैंडिडेट ने ऑफर ऑफ प्रमोशन Refuse कर दिया है, अगले साल के विभागीय परीक्षा में पात्रता दिया जाएगा या फिर नहीं। दूसरा सवाल, अगर दिया जाएगा तो वो टाइम पीरियड कौन सा होगा कि उसको अगला प्रमोशन दिया जाएगा। तो ध्यान से समझिएगा, डायरेक्टरेट का यहां पे एक लेटर नंबर बताया गया है और यहां पे हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के बारे में ही बात करेंगे। लिखा हुआ है, an official who has refused promotion shall not be issue fresh promotion order for a period 1 year from the date of such।
रिफ्यूजल। ध्यान से इस पॉइंट को समझने का प्रयास करिएगा। इस पॉइंट को इस लेटर में हाईलाइट भी किया गया है और ये पॉइंट आपको ये बोल रहा है कि जिस दिन से आपने इस प्रमोशन को Refuse किया है उस तारीख से एक साल के अंदर तक आपको ऑफर ऑफ प्रमोशन नहीं दिया जाएगा। ये पॉइंट जो है दिमाग में डाल लीजिएगा। अब इसके अलावा और कौन-कौन से पॉइंट हैं, मतलब आपने अगर आज की तारीख में रिफ्यूजल किया है, 3/6/2023 की तारीख में रिफ्यूजल दे दिया है, तो अगले एक साल तक आपको ऑफर ऑफ प्रमोशन नहीं दिया जाएगा। लेकिन कुछ पॉइंट्स हैं, उन पॉइंट्स को समझना बहुत जरूरी है। पहला पॉइंट क्या है? An official who has refused an offer of promotion shall be allowed to appear in LDC for the next year vacancy. अब यहां पे यह बताया है कि आपको ऑफर ऑफ प्रमोशन नहीं दिया जाएगा, लेकिन अगले साल की जो वैकेंसी है उस पे आप परीक्षा दे सकते हैं, परीक्षा में बैठ सकते हैं। अब आपको परीक्षा में बैठने के लिए बोल दिया गया। तो दूसरे पॉइंट में क्या बोला गया, अगर आपका नंबर मेरिट में आ जाता है तो फिर क्या किया जाएगा। तो ध्यान से इसको समझिएगा। However, if such an official figure in the merit list for promotion, offer of promotion shall not be issued till completion of 1 year from the date of refusal earlier offer of promotion. मतलब जिस दिन से आपने रिफ्यूजल दिया है उस दिन से एक साल के अंदर तक आपको ऑफर ऑफ प्रमोशन का लेटर जारी नहीं किया जाएगा, भले ही आप मेरिट लिस्ट में आ चुके हैं। सी नंबर पॉइंट में यह बता दिया गया है कि आपको अगला प्रमोशन किस तारीख को दिया जाएगा, सर्किल क्या करेगा, रिजल्ट जारी करते समय रिजल्ट के बगल में डेट लिखेगा कि किस तारीख को आपको ऑफर ऑफ प्रमोशन दिया जाएगा। तो उम्मीद करता हूं कि जो जानकारी मैं आपको दिया हूं वो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये जानकारी अच्छा लगा है, वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। जुड़ने के लिए आप सभी का धन्यवाद।